AdSense का रिसेंट अपडेट आने के बाद बहुत सारे लोग मुझे कांटेक्ट कर रहे हैं, भाई ये देखो क्या AdSense अकाउंट में आ रहा है, इससे कुछ खतरा तो नहीं, इसको सॉल्व कैसे करें, ऐसे बहुत सारे सवाल पूछ रहे हैं। और इसीलिए मैंने कहा भाई बिना देरी किए ना मैं इसके बारे में वीडियो बना देता हूं ताकि आप सब भी टेंशन ना हो जाओ। और अभी से तो बहुत सारे लोगों ने जाके यूट्यूब पे सर्च भी किया होगा, और अगर आप सर्च करके भी ये वीडियो देख रहे हो तो टेंशन ना लो, इस वीडियो में मैं सोल्यूशन बताऊंगा कि कैसे आप लोग ये प्रॉब्लम को सॉल्व करोगे, यानी कि इसको कैसे हटाओगे अपने AdSense अकाउंट से, ठीक है। डरने वाली कोई बात नहीं है, बस समझो और जो तीन चार स्टेप आपको करना है वो आपको करना पड़ेगा। तो विदाउट वेस्टिंग टाइम अभी सीधे स्क्रीन पे चलते हैं, मैं आपको प्रैक्टिकली बताता हूँ आपको कैसे करना है, क्या करना है। तो बिना देरी किए स्क्रीन पे चलते हैं। अभी दोस्तों हम लोग स्क्रीन पे हैं, अब हम चलेंगे AdSense पे। तो सबसे पहले मैं AdSense पे आ जाता हूँ। तो यहाँ पे अभी रिफ्रेश करता हूँ, भाई ये एक मेरा AdSense अकाउंट है। अभी आपको यहाँ पे दिखेगा कोई डॉलर नहीं बन रहा है। क्यों नहीं बन रहा है? क्योंकि मैंने इस पर कभी मतलब कुछ टाइम के पहले ऐड लगाया था, लेकिन इनवैलिड क्लिक करने लगे, सो मैंने यहाँ पे ऐड ऑफ कर दिया, ठीक है। तो अब आप देखो भाई यहाँ पे क्या है, मतलब देखो ये रहा वो एरर। अगर आप इसको समझोगे तो यहाँ पे मोस्टली जो कॉमन चीज़ है मैं आपको बता देता हूँ। अभी देखो जीडीपीआर जो पॉलिसी है वो कुछ कंट्री पे, जैसे कि आप देखोगे यूरोप कंट्री में और यूके पे लागू हो चुका है। सो उनके गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग हमें ये पॉलिसी शो कराना चाहिए। तब यहाँ पे गूगल भी कह रहा है कि भाई ये पेज आप मतलब ये पॉलिसी आप बनाओ अपने साइट्स के लिए, तो इस पर कोई दिक्कत नहीं है, हमें इसको बना लेना चाहिए। लेकिन लोग यहाँ पे कंफ्यूज है कि भाई इसको बनाए कैसे, कुछ गलती ना हो जाए। तो यहाँ पे सिंपल काम है भाई, देखो टेंशन ना लो, ठीक है। सिंपल आपको यहाँ पे क्लिक करना है क्रिएट ए जीडीपीआर मैसेज। जब मतलब वो कंट्री से कोई विजिटर आपके पास आएंगे तब उनको ये मैसेज दिखेगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पे कुछ लोग कहेंगे हम तो इंडिया में काम कर रहे हैं, तो टेंशन ना लो, आप चाहे कहीं के लिए भी काम करो, ज़रूरी नहीं है हमेशा आपके पास इंडिया से ही ट्रैफिक आएगा। कोई बंदा अगर यूके से बैठा है, हमारा इंडियन है, तो वो भी सर्च करेगा ना, तो उस टाइम पे तो उसको दिखेगा। तो बेहतर होगा आप ये कर लो, और इस पर आपको ज़्यादा कुछ मेहनत नहीं करना है। देखो सिंपल अभी आपको मिल रहा है कुछ ऐसा इंटरफेस, आपको यहाँ पे क्लोज नहीं करना है, सिर्फ यहाँ पे क्लिक करना है क्रिएट जीडीपीआर मैसेज। Then अभी आपको कुछ इस तरह का दिखेगा, देख सकते हो भाई अनटाइटल्ड जीडीपीआर मैसेज। आप यहाँ पे टाइटल दे सकते हो। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, जीडीपीआर पॉलिसी कर देता हूँ, ठीक है, GDPR policy, okay got it. अब हम यहाँ पे कह रहे हैं कि भाई देखो यहाँ पे इंटरफेस देखो, जीडीपीआर कंसेंट, मैनेज ऑप्शंस, और उसके बाद आर पार्टनर्स, यहाँ पे देखो रिवोकेशन लिंक्स। तो यहाँ पे आपको कुछ ज़्यादा कुछ छेड़छाड़ नहीं करना है, जो है बाय डिफॉल्ट उसको हम वैसे ही रहने देंगे, हमें ज़्यादा कुछ यहाँ पे नहीं करना है। और यहाँ देखो यहाँ पे सेटअप, यहाँ पे स्टाइलिंग, स्टाइलिंग पे भी आपको दिमाग नहीं लगाना है, बाय डिफॉल्ट जो है वो अच्छा ही होगा।
और हमें छेड़छाड़ नहीं करना है। अगर आप चाहो तो अपने कलर कॉम्बिनेशन, अपने वेबसाइट का मतलब प्राइमरी कलर अगर आपका ब्लैक है तो यहाँ पे आप कलर वगैरह चेंज कर सकते हो, हेडर का, हेडलाइंस का, सब कुछ आप चेंज कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग। आप अपने अकॉर्डिंग फॉन्ट भी चेंज कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे पॉपिन सेलेक्ट कर लेता हूँ। देखिए दोस्तों मैंने पॉपिन सेलेक्ट कर लिया तो यहाँ पे सारा टेक्स्ट पॉपिन्स हो गया, ठीक है। तो अब मैं क्या करूँगा, अब यहाँ पे हमें करना है, देखो यहाँ पे आपको अगर क्लिक करोगे, यहाँ पे देखो एरो बटन आ रहा है और यहाँ पे अगर आप क्लिक करोगे तो आप इसको एडिट कर सकते हो, लेकिन करने का ज़रूरत ही नहीं है। हमें अभी चलना है सिंपली सेटअप पे, और सेटअप पे आने के बाद आपको स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आपको दिखेगा कंसेंट, मैनेज ऑप्शन, और यहाँ पे दिखेगा डू नॉट कंसेंट, इसको आप ऑन कर दो भाई, यह भी ऑन कर दो। और उसके बाद यहाँ पे क्लोज बटन को भी ऑन कर दो, ताकि अगर यूज़र को अच्छा नहीं लगेगा वो क्लोज भी कर पाए, उसके हाथ में इतना तो पावर होना चाहिए। अगर ये ना रखेंगे तो बाय डिफ़ॉल्ट उसको किसी ना किसी ऑप्शन को चूज करना पड़ेगा, जो कि कहीं ना कहीं गलत है। हमें ये नहीं करना चाहिए, उसका हम देना चाहिए पावर कि वो क्लिक करके ऑफ कर दे। इसीलिए मतलब इससे क्या होगा, हमारा जो यूज़र है वो डिस्ट्रैक्ट नहीं होगा, इजीली अपने कंटेंट पे फोकस कर पाएगा। अगर हम इसको नहीं रखते हैं तो मतलब मैं भी जब विजिट करता हूँ साइट, मैं भी नहीं चाहता हूँ कि भाई मैं कोई पॉलिसी को एक्सेस करूँ, सो मैं क्लोज बटन ढूंढता हूँ। अगर नहीं होता है तो क्या करें, मतलब यहाँ पे आप इसको अलाउ कर सकते हो, अगर ऑप्शन दिया है तो इसको हम अलाउ कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अब बोल रहे हैं कि भाई सिलेक्ट साइट्स, देखो भाई यहाँ पे जितने सारे साइट्स आपका होगा सबका दिखेगा, ठीक है। मैं कहूँगा भाई जितने सारे साइट आप AdSense के अंदर है तो सबके ऊपर आप डाल ही दो, ठीक है। अभी आप देखो मेरा एक ऑलरेडी Soumya Help का लोगो एडेड है, ठीक है। मैंने यहाँ पे नहीं किया था, बहुत पहले शायद बनाया था। अच्छा, मैंने यहाँ पे एड ब्लॉकर के लिए एक नोटिस आता है, मतलब अगर कोई एड ब्लॉकर यूज़ कर रहा है, अगर आप चाहते हो कि उसको एड दिखे तो आप वहाँ पे नोटिस भी भेज सकते हो। और मैं कोशिश करूँगा इसके ऊपर एक छोटा सा वीडियो बना देने के लिए, क्योंकि भाई बहुत सारे लोग एड ब्लॉकर यूज़ कर रहे हैं, इसलिए हमारा रेवेन्यू भी डाउन हो रहा है, ठीक है। तो मैं इसके ऊपर वीडियो भी तो मैं इसके ऊपर भी कभी वीडियो बना दूंगा ताकि आप लोग इसको इंप्लीमेंट कर पाओ, ठीक है। अब देखो यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ, देखो जैसे कि ए ग्रेड का मान लो या फिर नॉइज एपी के मान लो, ठीक है। अब सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको वेबसाइट का नाम देना है, तो नाम उसके बाद देना है आपका प्राइवेसी पॉलिसी का यूआरएल। तो सबसे पहले मैं नाम एंटर करूँगा, जैसे कि यहाँ पे यहाँ पे कर दिया हमने साइट नेम, उसके बाद सेव पे क्लिक करना है। देन यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, ऐड यूआरएल। भाई क्या यूआरएल होगा मैं आपको वो भी करके दिखाता हूँ। ये वेबसाइट का चाहिए हमें पॉलिसी पेज, जैसे कि यहाँ पे प्राइवेसी पॉलिसी, तो ये यूआरएल को कॉपी करना है। देखो प्राइवेसी पॉलिसी पेज को कॉपी करना है और देखो यहाँ पे आपको ऐड यूआरएल पे क्लिक करके ऐड करना है एंड सेव पे क्लिक करना है। हो गया। अब यहाँ पे क्लिक करेंगे ऐड लोगो, हमें अभी लोगो ऐड करना होगा। अभी दोस्तों आपको करना है लोगो अपलोड। जैसे कि यहाँ पे अपलोड बटन पे क्लिक करोगे तो आपका फाइल खुल जाएगा, मतलब कंप्यूटर में आपने जहाँ पे वो इमेज को रखा है वो जगह खुल जाएगा। आप उसको सेलेक्ट करके अपलोड पे क्लिक करोगे तो वो अपलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन मेक श्योर यहाँ पे आपको क्या नहीं चूज करना है, आपको वेबपी फॉर्मेट का इमेज चूज नहीं करना है, वेबपी यहाँ पे सपोर्ट नहीं करेगा, आप पीएनजी चूज कर सकते हो।
जेपीजी सिलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। मैं अपलोड कर लेता हूँ, आप लोग भी कर ले। तो यहाँ पे देख सकते हो अपलोड होना शुरू हो चुका है। अभी देखिए यहाँ पे कंप्लीट हो गया। अब ओके पे क्लिक करेंगे, देखो यहाँ पे आ चुका है हमारा लोगो, मतलब जिसके ऊपर हम दिखाना चाहते हैं वो मैसेज, वो यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे और कंफर्म पे क्लिक करेंगे। और ऐसे मैं आपको रेकमेंड करूंगा आपके वेबसाइट पे, मतलब आपके AdSense के अकाउंट के अंदर जितने सारे वेबसाइट है सबके लिए आप ये काम कर दो। उसके बाद आपको करना क्या है, कंफर्म पे क्लिक करना है। और अभी देखो भाई कैसे दिखेगा, इस तरह से उस उनको मैसेज जाएगा। जो भी विजिट करेंगे यूरोप यूनियन से और यूके से जो विजिट करेंगे उनको ऐसे दिखेगा। और मैं भी, हमें इंडिया पे भी कभी-कभी दिख सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन हमने यहाँ पे क्लोज का बटन भी दे रखा है तो इजीली यूज़र क्लोज कर देंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे डेस्कटॉप मोड पे कुछ इस तरह से दिखेगा, ठीक है। लेकिन मेक श्योर मैंने आपको जो ऑप्शंस बताया तो उसको थोड़ा यूज़ करो। देखो यहाँ पे कोई तो क्लोज भी कर सकता है और कोई चाहे तो इसको do not consent पे भी क्लिक कर सकता है, ये होना चाहिए। या फिर मतलब अगर हम इसको नहीं देंगे ना ये तो बहुत ज़्यादा इशू ही हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप ऐसे करके अभी क्या करेंगे, सिंपल अभी करना क्या है, इसको पब्लिश। जैसे आप लोग पब्लिश करोगे यहाँ पे आप बोलेगा भाई ओके, अगेन आपको ओके करना है, देन ये पब्लिश हो जाएगा। थोड़ा टाइम लगेगा, ये पब्लिश हो जाएगा। जैसे कि अभी आप देख सकते हो स्क्रीन पे मैंने आपको करके दिखाया। पब्लिश होने के बाद आपको कुछ इस तरह से इंटरफेस दिखेगा। अभी देख सकते हो मैसेज सोन, यहाँ पे मतलब कितने सारे मैसेज दिखा। उसके बाद बताएगा यहाँ पे देख सकते हो यूरोप यूनियन से और यूके से ट्रैफिक कितना आ रहे हैं, परसेंटेज दिखाएगा और कंसेंट रेट भी आपको यहाँ पे बताएगा, ठीक है। आप लोग चाहो तो यहाँ पे डाउनलोड रिपोर्ट कर सकते हो, अगर कुछ रिपोर्ट यहाँ पे जनरेट होता है तो आप उसको डाउनलोड भी कर सकते हो। और आप चाहो तो सेपरेट हर एक वेबसाइट के लिए separate separate policy GDPR policy page बना भी सकते हो। मान लो मैंने यहाँ पे आपको और एक चीज़ नहीं बताया, देखो बनाने के बाद आप चाहो तो कभी भी इसको एडिट भी कर सकते हो, लेकिन बस इतना ही काम होता है। आप एक ही बार में सारे वेबसाइट को एनेबल कर सकते हो, आप चाहो तो हर एक वेबसाइट के लिए अलग-अलग बना भी सकते हो, लेकिन आप एक ही बार में कर दो। अगर आपको कुछ यूनिक करना है, कुछ आप अलग-अलग कर रहे हो अपने साइट पे, कुछ आपका पॉलिसी ही अलग है, तो उस कंडीशन पे देखो भाई यहाँ पे आपको मिलता है ऑप्शन मैनेज ऑप्शंस। तो आपको यहाँ पे ऑप्शंस को मैनेज अपने हिसाब से करना पड़ेगा, लेकिन इस पे दिमाग नहीं घुसाना है अभी के टाइम पे, ठीक है। जब बहुत नीड होगा, क्योंकि जो नीड्स है बाय डिफॉल्ट गूगल ने इसको एनेबल करके दिया है, हमें ज़्यादा कुछ नहीं करना है। अगर आप ज़्यादा करना चाहते हो तो थोड़ा डिटेल में इसके ऊपर रिसर्च करना, देन करना चलेगा, ठीक है। आप चाहो तो यहाँ पे एक सिलेक्ट कर सकते हो, मतलब जैसे कि आप देख सकते हो एक वेबसाइट का किया गया है, या फिर चाहो तो आप मल्टीपल का कर सकते हो। उसके बाद कंफर्म कर देना और यहाँ पे पब्लिश चेंजेस पे एक बार क्लिक कर देना, ठीक है। उसके बाद पब्लिश पे अगेन क्लिक कर देना, तो आपका काम यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह आप लोग इसको सेटअप कर सकते हो। लेकिन जैसे ही आप लोग सेटअप करोगे, अभी आप कहोगे ये सेटअप हमने कर दिया, तो ये जो नोटिस है हट जाना चाहिए भाई, ये नोटिस अभी नहीं हटेगा, ये अपने आप गूगल इसको हटा सकता है कभी भी। लेकिन देखो ये मतलब सबके लिए अलर्ट है, अगर इसको हटाने के लिए ऑप्शन होगा तो शायद कुछ लोग इमीडिएटली हटा देंगे, लेकिन ये काम को करेंगे नहीं। गूगल इसको इसीलिए रखा है ताकि सबको ये फ्लैश हो हमेशा जब तक वो नहीं करते हैं। और गूगल के लिए भी एक इंपॉर्टेंट स्टेप है, इंपॉर्टेंट स्ट्रेटेजी है, तो आप उसको मजबूर मत करो कि वो कुछ और करे, ठीक है। तो आप इसको बेशक इसको आप यूज़ करो, ठीक है, आप इसको यूज़ करो। और ये मैंने सिखा दिया कैसे क्या करना है। होपफुली आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। और मैं प्लान मेरा था ही नहीं कि मैं देखो मतलब एक ही दिन पहले मैंने ये वीडियो डाला और मेरा प्लान नहीं था कि मैं आज ये वीडियो डालूँ आप सबके लिए, लेकिन स्टिल कुछ अपडेट आया तो मेरा ये फ़र्ज बनता है आप लोगों को मैं इसके बारे में मतलब जानकारी दूं, आप लोग टेंशन में होंगे। और अगर आप भाई को सपोर्ट करना चाहते हो, सिंपल भाई पैसा नहीं लगेगा, चैनल को फ्री में सब्सक्राइब कर सकते हो और वीडियो को लाइक कर सकते हो, कमेंट कर सकते हो। इससे मुझे काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलेगा, मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही वीडियो लाता रहूँगा। तो अगर आप लोग माइक्रोनिच पे काम करना चाहते हो, डेफिनेटली माइक्रोनिच का सीरीज यहाँ पे अभी चल रहा है, बैकलिंक कैसे बनाना है रिसेंट वीडियो देख सकते हो, माइक्रोनिच के लिए आर्टिकल कैसे लिखना है ये वीडियो चेकआउट कर सकते हो। तो आप माइक्रोनिच का पूरा का पूरा सीरीज देख सकते हो, प्लेलिस्ट भी अवेलेबल है भाई। यहाँ पे देखो जस्ट 15 डेज के अंदर हमने कमाई किया एक माइक्रोनिच ब्लॉग सेटअप करके, अगर आपने नहीं देखा वो देख सकते हो। तो बस आज का वीडियो बस यही तक था। अगर आप कुछ डाउट है कमेंट करके पूछ सकते हो। मिलते हैं अगले फ्रेश वीडियो के साथ, तब तक के लिए भाई धन्यवाद एंड लेट्स ग्रो टुगेदर।